प्रदेश भर में चुनावी माहोल चाया हुआ है सभी पार्टियां एक दूसरे पर आरोप लगाते हुए और अपनी योजनाओं को बताते हुए जीत की बात करती नजर आ रही है आपको बता दे आज भाजपा कॉंग्रेस नहीं बलकि इस बार तीसरी पार्टी लोग जन शक प्रदेश अध्यक्ष और प्रवक्ता से खास बातचीत में जाना कि क्यों प्रदेश को एक नई पार्टी की आवशक्ता है प्रदेश भर में चुनावी माहोल देखने को मिल रहा है कॉंग्रेस या भाजपा या अन्य कोई भी पार्टी अपने प्रचार प्रसार करती चुनाव को जीतने के लिए या फिर यू कहेगी क्या पता प्रदेश को अब नई पार्टी की जरूत है क्योंकि कॉंग्रेस और भाजपा की तो एक चेन चली आई है अब क्या जो ये पार्टी है इस चेन को तोड़ पाती है क्या कुछ इसकी रण निती रहेगी आई जानत है ग्यानचंद गोतम जी जो दिल्ली से पदा रहे हैं और आप में जैपूर से जैपूर संबाग के जैपूर संबाग के परभारी हैं और मैं प्रदेश सद्यक सूरज कुमार मैं आपको बताता हूं कि जिस तरह से ये दोनों पार्टियां पांच-पांच साल का खेल खेलत हैं और नागालेंड से भी हमारे अभी फिलाल 2ML हैं और रही बात यहां की राजस्तान की तो राजस्तान में आपको बताओं मैं पिछले जो कार्यकाल था कांग्रेस का उसमें आपने भी देखा होगा कि जो जिस तरह से बेरोजगारी यहां चरम सीमा पर हो गई और आए दिन आए दिन आपने देखा कि रागबार भरे रहते थे पेपर लीक वगेरा से जो कितना ही तो आज का युवा कहां जाए तो आज देखो किसानों की जो इस्तिती है वो कहां जाए आज मजदूर की मजदूरी तक नहीं मिल पारी है तो हम उन लड़ाई जो वंचित रहा है उनकी लड़ाई हम लड़ रहे हैं पिछले 20 साल से हम लड़ाई लड़े तो उन प्रदेश में जब चुनावी माहूल आता है तो सब लोग सक्री होते हैं हम यह कर देंगे वह कर देंगे लेकिन पांस साल में फिर कोई कारेकाल में कुछ भी नहीं करता हुआ दिखता ना वो दुबारा लोगों के घर जाता हुआ दिखता या उनकी मांगों को पूस्ता पता चुका हूँ कि हम पहले भी यहां पर भागीदारी रही है हम एमले रहे हुए हैं और हमने हमको काफी परियास किया गया उस टाइम बीजेपी की सरकार थी तो काफी परियास किया गया हमारे एमले को लेने के लिए यहां तक कि उनको मंत्री बनाने का भी ओफर दिया ग हैं लेकिन उनकी लड़ाई हमारी जारी रहेगी आप से जानना चाहेंगे कि जो मुद्ध्य आपने बताए ठीक है सब लोग करते हैं लेकिन क्या जो आपकी पार्टी है दिव्यांग के लिए या बात कहें थर्ट के लिए क्योंकि आज भी अगर हम थर्ट जेंटर को देखते हैं तो एक घ्रणा से देखते हैं उनका खुद का यह कहना है कि जब हमें हमारे हैं फारुक भाई हम वह बिल्कुल विकलांग है और उनको हम जहलावार से टिकेट देने का काम कर रहे हैं उनको भी चुनाव लड़ाने का काम हम ही कर रहे हैं और रही तीसरे जेंडर की बात हम हम उनके साथ हैं आज क्या है कि उनको कहीं पर भी किसी ने भी कोई टिकेट नहीं देता लेकिन आज देखो महराष्ट में वह निर्दली भी जीते हुए हैं तो हम उस जो थर्ड जेंडर है वो भी समाज का एक हिस्सा है और हम चाहते हैं कि वह भी आगे आए और सत्ता में भागीदारी पाएं बात करना चाहेंगे लोग जन पार्टी के परवन शर्म को बता दूं कि अभी आपने कुछ दिर पहले बोल रहे थे कि किस मुद्दे पे चुनाओ लड़ेंगे जैखिए जनता ने इस बार मूड बना लिया है जनता ने जनता ने यही काया कि कि इस बार जो है ने पिछली सरकार जो गई है बहुत भरस सरकार थी है ना और हम आपक जो चल रही अभी जो चल रही थी यह दोनों पाल्टी है जो बीजेपी और कॉंग्रेस यह दोनों एक ही पाल्टी है इस परदेश कंदर यह दोनों एक ही पाल्टी मैं केंदर की बात नहीं कर रहा हूं कि आप लोग इस बना दो कि यह केंदर में मोदी जी के लिए मोदी ज होना कि यह कभी नहीं करते हैं यह लोग जन सकती पाल्टी है कैसी पाल्टी है यहां पर जो भरष्ट लोग को सबक सिखाने का काम करेगी और मैं आपको बता दू कंडिडेट की बात रही तो जैसा कि अध्धक जी ने बता है आपको कि 40 सीटों पर तो फाइनल मोहर लग चुक और इधर सागा ने रहा विदादर नगा रहा यह तीन चार जगह जो और है माल भी नगा रहा और तीन चार पांच जगह उस पे हमारा भिसेस ने गाटी की हुई है मैं आपको बता दू क्योंकि यहां बिकास नहीं हो पाता है सिवी लाइंस में 20-20 साल हो गई रोड रोड आज भी जो रोड बने हैं आप नीचे से उखारेंगे ना ऐसे तो आपको मिटी ही मिलेगा आपको हाथ से उखर जाता है से रोड तो इसको विकास नहीं कहते हैं तो हमारा मुद्दा स्रीफ विकास कराएगा विकास करना और विकास की बात करते हैं बीना भेद भाव बीना लाइल लप्टाई के कोई ऐसे लाइल लप्टाई का हम लोग बात नहीं करते हैं जमीन से जुरे हुए हैं और हर कोई कार करता हम लोगों से मिलते हैं हमारे अदग जी बिलकुर सेंपल है सीधे हैं हर कोई इन से मिल सकते हैं चिराग जी से हर कोई मिल सकता है ऐसा नहीं कि इन विकास का है और आप लोग भली बाती जानते हैं अब लोग हर किसे मिलते हैं तो आपको अच्छी तरीका से नोलेज है कि पाल्टिया, यह दोनों पाल्टिया क्या करती है तो हमारा मुद्धा सिर्फ विकास का है और विकास करेंगे अगर जनता ने सपोर्ट किया तो विकास करेंगे विकास की अगर बात करते हैं तो विकास में बहुत सारे मुद्ध आते हैं जैसे देखा जाए तो महिलाओं को लेके या फिर बच्चों को लेके अभी भी कही ना कहीं बालश्रम जो है एक्टिव है वो काम बच्चे जो है काम करते नजर आते उसके लिए क्या करेंगे या फि लोग जन्सक्ति पालिटी कागर बनी तो मैं आप लोग को बिस्वाज दिर आना चाहता हूं कि चाहे वो MLA का बच्चा हो या चाहे फुटफाट का बेटा हो ये दोनों के लिए दोनों का स्कूल एक ही होगा या होस्पीटल हो ये दोनों के लिए एक ही होगा किसी से भेदभाव नहीं किसी जाती बादी से कोई भेदभाव नहीं मैंने पहले भी कहा था, कि हम सब को साथ लेकर चलने का काम करते हैं, यह नहीं, कि यह नीचे काश के लोग है, चलो तुम वहां बैठो, ऐसा कुछी है, सर्व समाज हमारे लिए एक है, और एक ही हैं, और हम एक ही रहेंगे, यह दोनों पाल्टी जो खेल-खेलते हैं, भाई- पी वाले हैं, बाप बेटा में लरवा देते हैं, ऐसा हमारा हिंदू जाती वादी से कोई मतलब नहीं, हमारा मुद्दा यह है, सिर्फ भिकास करना, शिक्षा, होस्पिटाल, और रोड, और कई सारे योजनाएं हैं, जो उस पर काम हम लोग करेंगे. सर, जानना चाहेंगे आपसे, कि जो हिंदू-मुस्लिम मुद्दा है, शिक्षा का मुद्दा है, मेरे हिसाब से या देखा जाए तो यह होना चाहिए, कि जब हम सब लोग एक प्रदेश में रह रहे हैं, तो क्या हिंदू और क्या मुस्लिम, तो आपको नहीं लगता कि इस जो यह जो मुद्दा उठा हुआ है, हिंदू-मुस्लिम या शिक्षा या बच्चे या गरीबी या अमीरी इसको मिटा देना चाहिए, नहीं हमारी पार्टी में कोई यह मुद्दा नहीं है, आपको मालूँ हमारे बिहार के अंदर, वहां गरीब लोगों की भी हत्याई हो सबसे पहले चिराग जी तुरंट पोस्ते हैं वहाँ पर, चाहे वो दलीत है, चाहे अपर कलास का आत्मी है, तो हम तो हिंदू-मुस्लिम का मुद्दा कभी बनाया है नहीं, हिंदू-मुस्लिम सीक साइज सबको समान मानते हैं, यह पार्टी और जब भी चुनाव हुए है हमारी पार्टी ने हर जाती धरम के लोगों को टिकेट दिया है, यहां तक कि जो आप कहने हैं दिव्यांग, उनको उन तक को भी चुनाव लडाने का काम किया है, जब भी उनकी सरकार आई है, रेल मंतरी थे, DR-UC, JDR-UC, और हर कमेटी के अंदर उनने सब जाती धरम के लोग कुली जो थे, उनको ये सम्मान दिया, बात्ता रजा जो कैजूल थे, उनको पर्वनेंट करने का काम किया, जब भी मंतरी बने हमारे राम विलाज पास्वान जी, चाय इस्टिर मंतरी थे, उन्होंने एजेंसियां दी, गरीब गर के बच्चों को खास कर उन्हों को एजें काम किया है, मैं धन्यबाद देना चाहता हूँ आपको भी नफ्तेश टीवी को, जो आप कवरेश कर रहे हैं, क्योंकि बागी और तो बड़ी-बड़ी पार्टियों को ज्यादा कवरेश करते हैं, चोटी पार्टियों को ध्यान नहीं देते, रहा अभी जैसे बाहर भी हम लड़े भी नागलेंड का बताया आपको, वहां दो सीटे हमारी आई, नो सीटों पर हम दूसरे नंबर पे थे, तीन सीटों पर हम तीसे नंबर पे थे, तो आज साथ से चिराख पासवांजी जो हमारे राश्य अद्दक शाब, जो भरते वे हमारे नेता हैं, वो बहुत ब परिवों पत्याचार हुए, चाहे वो अपर किलास का है, पिसली जाती का है, तुरंत वहां जाते हैं, उस परिवासे मिलते हैं, उनको आजवासन देते हैं, और हर एक की मदद करते हैं, रहा आपने दिव्यांग का बताया, आप आईए हमारे आपर 71 नंबर कार राले, नौ कोई भी आ सकता है, हमारे अद्धक जो हैं, चिराक पासवन जी, वो आज भाजपा की दूसरी लिस्ट भी आ गई है, पर देखा जा रहा है, कहीं भी पूर्व सीम वसंद्रा राज्य का नाम सामने नहीं आ रहा है, लिस्ट के आते ही अनुमान लगाया जा रहा है, कि इस ब पर आज खास बाच्चीत के लिए भाजपा नेता सुनील मिरदुल हमारे साथ जुड़े साल में नहीं बैट वारा है, क्या कुछ रण निती है इनकी चुनाव को लेके और ये जो विरोध हो रहा है, वो किस कारण हो रहा है, बात करेंगे सुनील मुदगल जी से, सर जो अगर बात करें, 41 जनों की जो अमीदवारों की आपकी लिस्ट निकली है, कहीं ना कहीं, चा लोक तंत्र में हर व्यक्ति को चुनाव लड़ने का अधिकार है, और खात झाल